बीजेपी संसत कंगना रनोत के बयान को लेकर स्यासी घमासार मचा हुआ है हर्यान में आमादमी पार्टी ने कंगना रनोत के खिलाब रोत परदर्सन किया आपने कंगना की सदशतारद करने की मांग कि इसके साथ भीजेपी के खिलाब भी जम कर नारेवाजी की अक्रेस्ट कंग्रा निनौत के किसानों पर दिये बयान से बवाल उठा है और सियासत इससे जरूर गर्माई है क्योंकि हर्याना के अंदर आमाद्मी पार्टी ने अज प्रोटेस्ट कॉल की है अलग अलग जगा पर प्रोटेस्ट किये जा रहे हैं कंग्रा निनौत के किसानो पर दिये बयान पर इस समय पंचकुला के अंदर भी सेक्टर 11 और 14 का जो चौक है शेहीद भगत सिंग चौक यहाँ पर आमादमी पार्टी हर्याना की और से परदर्शन किया जा रहा है और हातों में आप देखिए पोस्टर और प्लेकार लेकर आमादमी पार्टी हर्याना के जो लीडर है वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और हलाकि बीजेपी की और से इस पर क्लेरिफिकेशन जुरूर आया लेकिन किसान नेता और अलग अलग राजनीतिक दल इस पर अपती जताकर विरौत कर रहे हैं हमारे सब पंचकुला आमादमी पार्टी के अनिल पंगोत्रा जी क्या मांगना आपके वह किसानों के खलाफ कम करती है पहले खटर सरकार थी उन्हoutheast Hitv पहलवानों के साथ अत्या-चार किया हम यह डिमान करते हैं कि कंगनाइद नौद की सतर्स्यता रद्द करनी चाहिए बीजेपी कोई चाहिए और यह प्रधर्शन आप कब तक करेंगे जब तक यह सुद्रेंगे नि हमारा प्रधर्शन हम करांटिकारी लोग है आमाधी पार्टी के अंदर नेता नहीं होते हैं करांती कारी होते हैं हम करांती कारी ऐसे लोग हैं जो ज़रोंने दिल्ली पंजाब को जीता आए तो कोई भी जब तक यह प्रदान मंत्री कुद आके माफी नी मांगते हम अपना प्रदेशन जारी रखेंगी हम करांतिकारी है अगर अगर बहारती जनता पार्टी इतनी सची पक्की है तो कंदरा पी सदर्शाता रदेडेरी चाहिए अगर्शामता तो ठीके नजी सची ये कब तक पर्दर्शन जारी रखेंगे पांचको कहां कहांड़र्शन हो हम हर जिल्हें में हो रहा है अच्राई हम जल्त हुआ है भशे बारती जनता पार्टी की सरकार में कभी रेप हो रहा है कुछ हो रहा है बिल्कोली खतरनाक बन चुका है तुमामें इनका इनका प्राltum कोटन अपने लोग है इसी परा propag यह इंपनी अपने एलेक्शन और कर रहा है कि लंबी पंगोत्रा आमादमी पार्टी के निता है हर्याना आमादमी पार्टी के और सीधी मांग यह कि कंगना रेनौत की सदस्यता रदोनी चाहिए और इसका असर कहीं न कहीं लोग हर्याना विधानसभा चुनाव में देंगे भाजपा का सुप्रा साफ होगा और परदर्शन जब जब तक जारी रहेगा जब तक वो कंगना रेनौत कि सदस्यता रद्नी होती परदार मंतरी माफी नहीं मांगते और इस पर कहीं न कहीं कोई सीरियस नोट बीजेपी की और से और आगे नहीं दिखाया जाता बता दे कि मंदी संसन ने हाली में एक इंटर्व्यू के दौरान कहा था कि किसान आंदोलन के नाम पर इंसा वरकाई जा रहे थी वहां वलातकार और हत्याएं हो रहे थी आला कि कंगना के इस बयान पर विवाद बड़ा तो बीजेपी ने खुद को अलग कर लिया बीजेपी ने कंगना के बयान को ब्यक्तिकत बताया और कंगना को भी ऐसे मुद्दों पर नहीं बोलने की नसीहती है इस ख़बर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट के लिए बने रही किसान तक किसान तक खाना है तो उगाना है अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक जरूर करें अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और नोटिफिकेशन पानी के लिए बैल आइकन भी तबा दे